Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की Class में, आज की वीडियो में। मैं हूँ Preeti Mam और आज मैं लेकर के आ गई हूँ आपके लिए एक और नई ज़बरदस्त वाली Class. क्या होने वाली है भाई आज की Class? आज हम लोग सीखने वाले हैं महत्वपूर्ण शब्द, यानी कि इंपॉर्टेंट वर्ड्स जिनको आप कह सकते हैं। ये वो सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जिनका इस्तेमाल आप अंग्रेजी बोलते के वक्त कर सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा मददगार आपकी अंग्रेजी में हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Class. उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस Class को देख रहे हैं तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई Class आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए। साथ ही साथ ये वाली Class, इसके जैसी ढेरों Class डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की Class. तो हमारे पास लिस्ट है शब्दों की। सबसे पहला वर्ड है नाउ अ डेज। नाउ अ डेज इसको पढ़ते हैं, मतलब होता है आजकल। मतलब क्या होता है? मतलब होता है आजकल। इसका इस्तेमाल आप, जैसे हम लोग कई बार बात करते हैं ना कि आजकल मैं जिम जा रहा हूं, तो आजकल के जगह पे क्या इस्तेमाल करेंगे आप अंग्रेजी में? नाउ अ डेज। आगे बढ़ते हैं, these days, T H E S E, these days मतलब इन दिनों या आजकल। इसका प्रयोग भी आप आजकल के जगह पे कर सकते हैं अथवा इन दिनों के प्रयोग पे आप कर सकते हैं। राइट नाउ यानी कि अभी या तुरंत। जब भी आपको इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करना हो हिंदी में, तब आप राइट नाउ का इस्तेमाल कर सकते हैं। टुवर्ड्स मतलब की ओर, टुवर्ड्स मतलब की ओर या के ओर। जब भी आपको इस्तेमाल करना हो कि मैं इसकी ओर जा रहा हूं या इसके ओर जा रहा हूं, तो आप टुवर्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इनवर्ड्स अंदर की ओर या आंतरिक, इनवर्ड्स अंदर की ओर या आंतरिक। अपवर्ड्स यानी कि ऊपर की ओर, अपवर्ड्स ऊपर की ओर। अब बताइए आउटवर्ड्स का क्या होगा? आउटवर्ड्स मतलब बाहर की ओर, सिंपल। आउटवर्ड्स मतलब बाहर की ओर। बढ़ते हैं आगे, अगला है here, H E R E, here मतलब यहां, हियर मतलब यहां। There, T H E R E, there. अब देखिए ये ई आर ई वाला देर है, मतलब होता है वहां। याद रखिएगा T H E R E वाला देर का मतलब होता है वहां, T H E I R वाले देर का मतलब होता है उनका। एक और देर है हमारे पास T H E I R मतलब उनका।
अवे, अवे मतलब दूर, अवे मतलब दूर। नियर यानी कि पास या नजदीक। नियर का इस्तेमाल आप पास जैसे शब्दों के लिए कर सकते हैं या नजदीक जैसे शब्दों के लिए आप आराम से कर सकते हैं। बिफोर मतलब पहले, बिफोर मतलब पहले। आफ्टर मतलब बाद में, आफ्टर मतलब बाद में। बढ़ते हैं आगे। हू एवर यानी कि जो कोई भी। हू एवर मतलब जो कोई भी। हु का मतलब क्या होता है? कौन होता है ना, तो हू एवर यानी कि कोई भी, जो कोई भी, है ना। वॉट एवर यानी कि जो भी, वॉट एवर यानी कि जो भी। वेन एवर यानी कि जब कभी भी, वेन एवर यानी कि जब कभी भी। वेर एवर यानी कि जहां कहीं भी, वेर एवर यानी कि जहां कहीं भी। बढ़ते हैं आगे। हाउ एवर यानी कि जैसे कि, तथापि, तब भी। हाउ एवर जैसे भी, तथापि या तब भी। ऑल्दो यानी कि हालांकि या यद्यपि। ऑल्दो हालांकि या यद्यपि। इवन, ई वी ई एन पढ़ते हैं इसको इवन, मतलब होता है यहां तक कि, मतलब क्या होता है? यहां तक कि। अगला शब्द है हमारे पास माई सेल्फ यानी कि मैं खुद। माई सेल्फ मतलब मैं खुद। योर सेल्फ तुम खुद। योर सेल्फ तुम खुद। हिमसेल्फ वह खुद। हिमसेल्फ वह खुद। लेकिन क्योंकि हिम है यहाँ पे तो हिम का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ पुरुष के लिए होगा, यानी कि मेल मेंबर के लिए होगा। याद है ना, हिम का इस्तेमाल मेल मेंबर के लिए होता है। हर सेल्फ यानी कि वह खुद, लेकिन लेकिन इसका इस्तेमाल सिर्फ फीमेल के लिए होगा, यानी कि महिलाओं के लिए होगा। आवर सेल्फ यानी कि हम लोग खुद। आवर सेल्फ मतलब हम लोग खुद। स्टिल यानी कि फिर भी। स्टिल मतलब फिर भी। ईच मतलब प्रत्येक या हर एक। ईच प्रत्येक या हर एक। बढ़ते हैं आगे। यस्टरडे यानी कि बीता हुआ कल। यस्टरडे मतलब बीता हुआ कल। ऐसे तो हम लोग हिंदी बोलते वक्त सिर्फ कल का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि उसके साथ और बाकी सारे वाक्य मिलकर के उसको क्या बना देते हैं, सामने वाले को समझ में आ जाता है कि आप बीते हुए कल की बात कर रहे हैं या आने वाले कल की बात कर रहे हैं। लेकिन अंग्रेजी में बीते हुए कल के लिए शब्द है हमारे पास यस्टरडे। डे बिफोर यस्टरडे यानी कि परसों, है ना, बीता हुआ कल के पहले वाला दिन, है ना। हम लोग हिंदी में तो बोल देते हैं कि परसों मैं वहां गया था, तो सामने वाले को समझ आ गया कि अच्छा आप कल के पहले वाले दिन की बात कर रहे हैं। लेकिन अंग्रेजी में क्या करते हैं, अंग्रेजी में इस्तेमाल करते हैं डे बिफोर यस्टरडे। अच्छा, अब आने वाले कल को क्या बोलेंगे? आने वाले कल को बोलेंगे टुमारो। टुमारो, है ना, आने वाला कल मतलब टुमारो। ऐसे आप बोलचाल की भाषा में हम लोग हिंदी में सिर्फ कल की बात करते हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि क्योंकि उसके आगे पीछे बहुत सारे वाक्य होते हैं, तो सामने वाले को समझ में आ जाता है कि आप किसकी बात कर रहे हैं ना, बीते हुए कल की बात कर रहे हैं या आने वाले कल की बात कर रहे हैं। लेकिन अंग्रेजी में हमारे पास डेडिकेटेड शब्द है, दैट इज टुमारो। अच्छा, परसों की अगर बात करें तो यानी कि आने वाले कल के बाद वाले दिन की बात करें, परसों यानी कि day after tomorrow, day after tomorrow. अच्छा, अगला क्या है? Then, T H E N पढ़ते हैं इसको देन, मतलब होता है तब या तो। मतलब क्या होता है? तब या तो, दोनों ही शब्दों की जगह पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला है than, T H A N than, इसका इस्तेमाल तुलना के लिए होता है। शाब्दिक अर्थ इसका कुछ ऐसा खास नहीं होता, लेकिन इसका इस्तेमाल जान लीजिए, इसका इस्तेमाल तुलना करने के लिए होता है। देन के ऊपर क्लास ऑलरेडी आ रखी है, देन के ऊपर क्लास आ रखी है। देन और देन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, इसके ऊपर भी क्लास आ रखी है। अगर तीनों क्लासेस आपने नहीं देखी हैं और आपको डिटेल में चाहिए कि देन और देन आखिर क्या होता है, कैसा डिफरेंस होता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी लिंक पिन किया हुआ है, जाइए जाकर के देखिए और अपने कॉन्सेप्ट्स को कर लीजिए बिल्कुल बिल्कुल मजबूत। बढ़ते हैं आगे, अगला शब्द है शुड, मतलब चाहिए। शुड का मतलब क्या होता है? चाहिए। वुड, वुड का मतलब होता है पास्ट ऑफ विल, है ना। किसी भी वाक्य में अगर आपको दिख जाए गा गे गी अंत में, तो वहां पे वुड का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये पास्ट ऑफ विल के रूप में इस्तेमाल होता है। अगला है कुड, यानी कि सका या सकता था। कुड सका या सकता था। कैन मतलब सकना, लेकिन कैन जो है हमेशा एबिलिटी दिखाने के लिए इस्तेमाल होता है, क्षमता दिखाने के लिए इस्तेमाल होता है, याद रखिएगा कैन। अगला है मे। मे का मतलब होता है यहाँ पे भी सकना, लेकिन मे जो है हमेशा आप कब इस इस्तेमाल करेंगे? जब आप परमिशन मांग रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तब आप मे का इस्तेमाल करेंगे, है ना। ये भी सकना ही दिखाता है, लेकिन अब इसका इस्तेमाल कब करते हैं? जब आपको कोई रिक्वेस्ट करनी होती है, कोई परमिशन मांगना होता है, तब आप इसका इस्तेमाल करते हैं। बढ़ते हैं आगे, अगला है till, T I double L till मतलब होता है तक, टिल मतलब तक। अनटिल, अगला शब्द है अनटिल मतलब जब तक की ना, अनटिल मतलब जब तक की ना। बढ़ते हैं आगे, टुगेदर, टुगेदर का मतलब होता है साथ साथ, टुगेदर मतलब क्या होता है? साथ साथ।
आगे बढ़ते हैं नेवर यानी कि कभी नहीं। नेवर का मतलब क्या होता है? कभी नहीं। नथिंग यानी कि कुछ नहीं। नथिंग मतलब कुछ नहीं। बिसाइड बिसाइड मतलब बगल में। बिसाइड मतलब बगल में। बिसाइड्स बिसाइड्स देखिए यहाँ पे एस लगा हुआ है। बिसाइड्स मतलब को छोड़कर। इसका मतलब क्या हो जाता है? को छोड़कर। आगे बढ़ते हैं वंस यानी कि एक बार। वंस मतलब एक बार। ट्वाइस मतलब दो बार। थ्राइस मतलब तीन बार। सिंपल है ना? चलिए। ऑलमोस्ट यानी कि लगभग। ऑलमोस्ट मतलब लगभग। अपार्ट फ्रॉम यानी कि इसके अलावा। अपार्ट फ्रॉम मतलब इसके अलावा। एनीथिंग यानी कि कुछ भी। एनीथिंग मतलब कुछ भी। एवरीथिंग यानी कि सब कुछ। एवरीथिंग मतलब सब कुछ। एनीबडी यानी कि कोई भी। एनीबडी मतलब कोई भी। एनी सिर्फ़ अगर एनी की बात करें तो एनी का मतलब होता है कोई। एनी का मतलब क्या होता है? कोई। समथिंग यानी कि कुछ कुछ। समथिंग मतलब कुछ कुछ। इन फ्रंट ऑफ़ यानी कि के सामने। इन फ्रंट ऑफ़ मतलब के सामने। बिहाइंड मतलब पीछे। बिहाइंड मतलब पीछे। हु मतलब कौन। हु मतलब कौन। लेकिन हु का इस्तेमाल लिविंग थिंग्स के लिए करेंगे, यानी कि जीवित वस्तुओं के लिए करेंगे, इंसानों के लिए करेंगे। ठीक है? विच विच का मतलब भी होता है कौन या कौन सा। विच का मतलब क्या होता है? कौन या कौन सा। लेकिन इसका इस्तेमाल नॉन लिविंग थिंग्स के लिए करते हैं। जी हाँ इसका इस्तेमाल नॉन लिविंग थिंग्स के लिए करते हैं। वाइल यानी कि जबकि। वाइल मतलब जबकि। अच्छा आगे है अदर यानी कि दूसरा। अदर मतलब दूसरा। अदरवाइज़ यानी कि नहीं तो। अदरवाइज़ मतलब नहीं तो। एनीवे यानी कि कोई बात नहीं। एनीवे मतलब कोई बात नहीं। एनी टाइम कभी भी। एनी टाइम मतलब कभी भी। थ्रू यानी कि के द्वारा। थ्रू मतलब के द्वारा। हुज मतलब किसका या किसकी। जब भी आपको किसका या किसकी बोलना हो किसी वाक्य में तो आप अंग्रेज़ी में उसको हुज बोलेंगे। बियॉन्ड यानी कि परे या के बाहर। बियॉन्ड मतलब परे या के बाहर।
ड्यू टू यानी कि के कारण। ड्यू टू मतलब के कारण। एबल, एबल मतलब योग्य या सक्षम। बढ़ते हैं आगे। इंटरनल यानी कि आंतरिक या अंदरूनी। इंटरनल मतलब आंतरिक या अंदरूनी। एक्सटर्नल मतलब बाहरी। एक्सटर्नल मतलब बाहरी। एसेट मतलब संपत्ति। एसेट मतलब संपत्ति। लायबिलिटी मतलब दायित्व। लायबिलिटी मतलब दायित्व। लायबल यानी कि उत्तरदायी। उत्तरदायी हम लोग बोलते हैं ना, इसका उत्तरदायी कौन है, मतलब who is liable for this, है ना। लायबल। एंटाइटल यानी कि हकदार। एंटाइटल हकदार। मे बी यानी कि शायद। मे बी मतलब शायद। बढ़ते हैं आगे। इंक्लूडिंग यानी कि सहित या शामिल करना। इंक्लूडिंग मतलब सहित या शामिल करना। एक्सक्लूडिंग छोड़कर, के बिना या के सिवा, इन तीनों शब्दों की जगह पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं एक्सक्लूडिंग का। ऑल दो यानी कि हालांकि। ऑल दो मतलब हालांकि। दो यानी कि हालांकि, दोनों ही का इस्तेमाल आप हालांकि के जगह पे कर सकते हैं, डिपेंडिंग कि वाक्य का आशय जो है, मतलब जो है वो क्या निकल के आ रहा है। इवन दो यानी कि भले ही। इवन दो मतलब भले ही। अलोंग विथ यानी कि के साथ। अलोंग विथ। समवेयर यानी कि किसी स्थान में या कहीं। समवेयर। अ लॉट ऑफ यानी कि बहुत सारा। अ लॉट ऑफ यानी कि बहुत सारा। इन स्पाइट ऑफ के बावजूद। इन स्पाइट ऑफ। बिकॉज यानी कि क्योंकि। बिकॉज मतलब क्योंकि। जस्ट बिकॉज ऑफ यानी कि सिर्फ इसलिए कि। जस्ट बिकॉज ऑफ सिर्फ इसलिए कि। एज सून एज जैसे ही। As soon as. As far as जहां तक या जहां तक कि। As far as. As if यानी कि मानो कि। As if. As of now यानी कि अभी तक। एज ऑफ नाउ अभी तक। ऑफन यानी कि अक्सर या प्रायः। ऑफन अक्सर या प्रायः। सिमिलरली यानी कि इस प्रकार से। सिमिलरली इस प्रकार से। मोस्टली मुख्य रूप से। मोस्टली मुख्य रूप से। सो दैट यानी कि ताकि। सो दैट। सो इसलिए या इसका इस्तेमाल वाक्यों में किसी एक पर्टिकुलर चीज को एम्फेसाइज करने के लिए यानी कि जोर देने के लिए इस्तेमाल होता है। सो अच्छा, अगला है दैट मतलब की, दैट मतलब की। सच मतलब ऐसा, सच मतलब ऐसा। एज फॉलोज यानी कि दिखाए या बताए अनुसार, एज फॉलोज दिखाए या बताए अनुसार। अगेन यानी कि फिर से, अगेन मतलब फिर से। एटलीस्ट यानी कि कम से कम, एटलीस्ट यानी कि कम से कम। देर मतलब वहां, देर मतलब वहां। एज मच एज यानी कि जितना, एज मच एज यानी कि जितना। अप टू यानी कि तक, अप टू मतलब तक। बढ़ते हैं आगे। ऑफ कोर्स यानी कि बेशक, ऑफ कोर्स मतलब बेशक। सच एज यानी कि जैसे कि, सच एज मतलब जैसे कि। बिकॉज ऑफ यानी कि की वजह से, बिकॉज ऑफ की वजह से। मोस्ट ऑफ यानी कि ज्यादातर, मोस्ट ऑफ मतलब ज्यादातर। एज लॉन्ग एज यानी कि जब तक या जब तक कि, एज लॉन्ग एज। डिस्पाइट यानी कि के बावजूद, डिस्पाइट यानी कि के बावजूद। इनफैक्ट यानी कि असल में, इनफैक्ट मतलब असल में। बढ़ते हैं आगे। इग्नोर यानी कि अनदेखा करना, इग्नोर अनदेखा करना। टॉलरेट यानी कि बर्दाश्त करना या सहना, टॉलरेट सहना या बर्दाश्त करना। इंक्रीज मतलब बढ़ना, इंक्रीज मतलब बढ़ना। डिक्रीज मतलब घटना, घटना मीन्स इंसिडेंस वाला नहीं, ये रिड्यूस होना, कोई बहुत मात्रा में चीज है वो घट रही है, कम हो रही है ना। डिक्रीज मतलब कम होना या घटना। बिकम मतलब होना, बिकम मतलब होना। कंसिडर यानी कि विचार करना, कंसिडर विचार करना। परसेप्शन अवधारणा या धारणा, दोनों ही जगहों पे आप परसेप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्सेप्ट यानी कि स्वीकार करना, एक्सेप्ट यानी कि स्वीकार करना। ओपिनियन यानी कि विचार, ओपिनियन यानी कि विचार। अपॉर्चुनिटी मौका या अवसर, अपॉर्चुनिटी मौका या अवसर। हेजिटेशन हिचकिचाना, हेजिटेशन मतलब हिचकिचाना। सिचुएशन परिस्थिति या हालात, हेजिटेशन मतलब हिचकिचाना, सिचुएशन मतलब परिस्थिति या हालात। होप मतलब उम्मीद, होप मतलब उम्मीद। फेयर यानी कि निष्पक्ष या उचित, फेयर।
थिंक यानी कि सोचना। थिंक मतलब सोचना। थॉट यानी कि सोच या सोचा। थॉट मतलब सोच या सोचा। मिनिमम मतलब कम से कम। मिनिमम मतलब कम से कम। मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा। मैक्सिमम मतलब ज़्यादा से ज़्यादा। इंस्टीड ऑफ़ के बदले में। इंस्टीड ऑफ़ के बदले में। पेशेंस मतलब धैर्य। पेशेंस मतलब धैर्य। बाउंड यानी कि लाचार या विवश। बाउंड लाचार या विवश। बढ़ते हैं आगे। लीव मतलब छोड़ना। लीव मतलब छोड़ना। बिलोंग टू यानी कि का है या का होना। बिलोंग टू। एक्सीलेंट उत्कृष्ट या उम्दा। एक्सीलेंट। मूव यानी कि हटना या गति करना। मूव। फॉरगिव यानी कि माफ़ करना। फॉरगिव मतलब माफ़ करना। इनफ यानी कि काफ़ी। इनफ। मोर और लेस ज़्यादा या कम। मोर मतलब ज़्यादा, लेस मतलब कम। क्लियर है? चलिए बढ़े आगे। अवेयर यानी कि अवगत या परिचित। अवेयर। नीड यानी कि ज़रूरत। रिसेंटली हाल ही में। रीच पहुँचना। अवॉइड नजरअंदाज करना। Avoid. Clear? So yes guys, ये थी आज की Class. Class कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। Class पसंद आई है तो लाइक करना, शेयर करना तो बनता है। जल्दी से कर दीजिए लाइक और कर दीजिए शेयर। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड्स वाली Class थी ये। ये सारे के सारे ऐसे शब्द हैं ना जिनका hindi में तो आप भर भर के इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्योंकि अँग्रेजी सीख रहे हैं तो इनका इस्तेमाल जानना जरूरी है कि इनका मतलब क्या होता है अँग्रेजी में, ये जानना बेहद जरूरी है। और इसके साथ ही आप सबके सामने है भारत का इकलौता मिनी Spoken English कोर्स, या इसको आप कह सकते हैं छोटू Spoken English कोर्स। नाम इसका छोटू है, काम इसके बड़े-बड़े हैं। मैंने और मेरी टीम ने रिसर्च में ये पाया है कि अगर आप दुनिया का हर वो वाक्य अनुवाद करना सीख लें जिसका इस्तेमाल हम लोग अपने पूरे दिन दिनचर्या में, हम लोग पूरे जीवन काल में करते हैं, तो अँग्रेजी बोलना बेहद आसान हो जाएगा, है ना। तो इस कोर्स में और इस ई बुक में, जी हाँ, इसके साथ एक ई बुक भी आपको मिलती है, इन दोनों में पैरेलली आपको वो सारे वाक्य बताए गए हैं, उनके रूल्स, उनका इस्तेमाल कब कहाँ कैसे करेंगे, ये सब कुछ बताया गया है, जिसको करने के बाद आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी अँग्रेजी बेहद बेहद मजबूत हो गई है। जी हाँ, दोनों चीजें आ चुकी हैं। आपको अगर अभी तक नहीं मिली है तो इस नंबर पर आप कर सकते हैं व्हाट्सएप। नंबर है seven double zero four double one nine five two six, यानी कि सात सौ चार ग्यारह नौ पाँच दो छः। इस नंबर पर आप कर सकते हैं व्हाट्सएप मैसेज। क्या लिख करके करेंगे? मुझे मिनी Spoken English कोर्स और उसकी ई बुक चाहिए, ये आपको लिख के भेजना पड़ेगा, तो हमारे प्रतिनिधि द्वारा ये दोनों चीजें आपको भेज दी जाएँगी। क्लियर?
बहुत जल्द लॉन्च करने जा रही हूँ तीन किताबें, हेल्पिंग वर्ब्स वाली एक होने वाली है, एक डेली लाइफ सेंटेंसेस वाली होने वाली है, एक डेली लाइफ वर्ड्स वाली होने वाली है। तीनों किताबें माइलस्टोन साबित होंगी आपकी अंग्रेजी की जर्नी में, तो बिल्कुल बने रहिए, आपको जल्दी ही पता चल जाएगा कि किताबें कब आने वाली हैं। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी किस बात की करनी है भाई? इस बात की करनी है कि क्या कोर्स है, कितने दिनों में आएगा, क्या करेंगे, कैसे एडमिशन होगा, सारी डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पर बता दी जाएंगी। व्हाट्सएप मैसेज करके आपके दिमाग में जो भी क्वेश्चन हो आप उसको पूछ सकते हैं, आपको डिटेल्स भेज दी जाएंगी। इसके साथ ही यह है basic English grammar course, grammar की वही बेसिक वाली कोर्स जिसका इंतजार आपको था, जिसमें जीरो से सिखाया जाता है। तो बिल्कुल आपको करना क्या है, आपको करना है इस नंबर पर इंक्वायरी कि इसकी, इस कोर्स के बारे में कि अगर आपको ये कोर्स करनी है तो इस कोर्स की इंक्वायरी आप इस नंबर पर करेंगे। क्या इंक्वायरी करेंगे भाई? जो भी सवाल हो आपके दिल दिमाग में वो सारे आप व्हाट्सएप मैसेज करके पूछेंगे इस नंबर पर, है ना। इसके साथ ही ये है basic English grammar for kids, छोटे बच्चों के लिए ग्रामर की कोर्स है ये भाई। ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग कोर्स है, इंटरैक्टिव कोर्स है, बच्चों को खेल खेल में ग्रामर सिखाया जाता है, तो बिल्कुल टेंशन की वाली कोई बात नहीं है, बच्चे बड़े आराम से सीख जाते हैं, उनके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप स्कूल जाने वाले बच्चे हैं या आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो भाई ग्रामर सेक्शन और राइटिंग सेक्शन अंग्रेजी में अगर आपको भी लगता है पहाड़, तो टेंशन नॉट। ये कोर्स आपको बताता है कि कैसे आप ग्रामर और राइटिंग में बहुत अच्छे से स्कोर कर सकते हैं। राइटिंग मतलब ऐसे writing, debate writing, letter writing, notice writing, ये सारी चीजें, साथ ही साथ ग्रामर भी। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो ऐसे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो भाई ये कोर्स बिल्कुल फिर आपके लिए है। चाहे आपकी आरसी हो यानी कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, चाहे वोकैबुलरी हो, चाहे ग्रामर हो, चाहे क्वेश्चंस हो लेटेस्ट पैटर्न वाले, ये सारी चीजें कराई जाती हैं। क्वेश्चंस भर भर के प्रैक्टिस कराए जाते हैं, तो और क्या चाहिए, है ना। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखेंगे, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें और ये भी जरूर पूछ लें कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। इंक्वायरी करते वक्त जब कोर्स का नाम आप लिख के भेजेंगे तभी हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएंगे। जानकारी मिलने में फिर भी 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें। और अगर मैसेज कर दिया है तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.